हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग conventional locomotive में जो ब्लोअर लगा रहता है वो ब्लोअर्स का कंट्रोल सर्किट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये ब्लोअर जो सर्किट है उसमें हमारा ए सी MVRF लगा हुआ है। हम लोग जानते हैं जो एस आई बी यूनिट वाला loco होता है उसमें ए सी MVRF लगा होता है एंड आरनो वाला loco में हमारा डी सी MVRF लगा होता है। तो किसी किसी loco में आरनो रहता है उसमें भी हमारा ए सी MVRF रहता है। तो इस सर्किट में हमारा आरनो loco में ए सी MVRF है, ये सर्किट में दिया गया है, तो उससे हम लोग इस सर्किट को डिस्कस करेंगे। तो पहले देखिए हमारा कंट्रोल सर्किट है, इसीलिए 110 वोल्ट डीसी सप्लाई से ये सर्किट ऑपरेट होगा एंड CCA 6 amps का एक फ्यूज दिया गया है। एंड हम लोग जो ब्लोअर रहता है, तीनों ब्लोअर कौन कौन, MVMT1, MVMT2 and MVRH, तो ये तीनों ब्लोअर का एक कंट्रोलिंग स्विच रहेगा जो है ना BLBMT, तो एक कैब 1 के लिए, एक कैब 2 के लिए। तो BLBMT दबाने से हम लोग क्या जानते हैं, हमारा ये तीनों जो ब्लोअर रहेगा वो ब्लोअर चलना शुरू होगा। बट देखिए सर्किट में कैसे चलता है। तो हमारा BLBMT दबाने से क्या होगा, हमारा ये INTERLOCK क्लोज होगा। तो क्लोज होके सप्लाई आगे भेजेगा एंड यहाँ पे Q100, तो Q100 हमारा क्या है ना, ऑक्सिलरी का कंट्रोलिंग रिले है, जो कि ना हमारा डीजे क्लोज होने के बाद ही एनर्जाइज हो जाता है। तो इसीलिए वो जब एनर्जाइज हो जाता है तब ये जो INTERLOCK है वो क्लोज हो जाएगा। तो क्लोज हो जाएगा तो सप्लाई आगे भेजेगा। तो इस तरफ देखिए CTF2 का ट्रैक्शन का एक INTERLOCK दिया गया है। तो हमारा CTF2 तीन CTF रहेगा, CTF1, CTF2 and CTF3। But यहाँ पे CTF2 जब ट्रैक्शन में रहेगा, मतलब क्या हुआ, CTF2 का हैंडल कहाँ पे रहेगा, ट्रैक्शन में ऊपर की तरफ। तो ऊपर में जब रहेगा तब ये INTERLOCK क्या होगा, क्लोज होगा। एंड हमारा यहाँ पे HVRH एक आइसोलेशन स्विच है हमारा MVRH के लिए, और ये HVRH का पोजीशन 0 1 2 3 होता है। तो ये 1 में है, तो 1 में होने से ये सप्लाई आगे देगा। और इस पर देखिए c108 करके एक INTERLOCK लगाया गया है जो कि ना नॉर्मली क्लोज है। तो क्लोज है इसीलिए हमारा सप्लाई आगे देगा एंड ये कॉयल को एनर्जाइज करेगा। तो कॉयल एनर्जाइज होने से हमारा c107 contactor close होगा एंड c107 contactor close होने से हमारा MVRH जो ब्लोअर है वो स्टार्ट करेगा। तो देखिए यहाँ पे c108 का contactor का INTERLOCK क्यों लगाया गया है, क्योंकि हम लोग जानते हैं c107 MVRH के लिए एंड c108 होता है हमारा MVRF के लिए।
तो हमारा loco में at a time M B R H and M B R F एक साथ नहीं चलेगा। जिस टाइम MVRF का काम होता है उस टाइम MVRH नहीं चलेगा, जिस टाइम MVRH चलेगा ऐसी MVRF वो बंद रहेगा। इसीलिए ये INTERLOCK यहाँ पे दिया गया है, क्योंकि देखिए इस तरफ जो सप्लाई जा रहा था इस तरफ सी टी एफ टू का ब्रेकिंग INTERLOCK दिया गया है। तो क्या होगा, सी टी एफ जब ट्रैक्शन में रहेगा तब MVRH को सप्लाई जाएगा, बट सी टी एफ जब ब्रेकिंग में जाएगा, कब जाएगा, हमारा जब RB लेते हैं उसी टाइम सी टी एफ टू हमारा ब्रेकिंग के टाइम जाएगा, तो ब्रेकिंग के टाइम ये INTERLOCK क्लोज करेगा। क्लोज करने से हमारा एच बी आर एफ वन में है तो सप्लाई आगे देगा and C one zero eight coil को एनर्जाइज करेगा। तो c108 हमारा जो contactor रहेगा वो क्लोज होगा, तो हमारा MVRF चलना शुरू होगा। तो c108 जब हमारा चलना शुरू हो जाता है तो एनर्जाइज हो गया c108 कॉइल, तो ये contactor का जो INTERLOCK यहाँ पे है वो ओपन हो जाएगा। तब हमारा सी टी एफ थ्री ब्रेकिंग में तो ये INTERLOCK पहले ही ओपन हो रहा है, बट यहाँ पे एडिशनल भी हमारा c108 का जो ओपन है वो भी दिया गया है। तो किसी प्रकार में MVRH नहीं चलेगा MVRF जब काम करेगा। तो यहाँ पे हम लोग दो चीज़ देख लिए, जो MVRH कैसे काम कर रहा है एंड MVRF कैसे काम कर रहा है। उसके बाद देखिए हमारा पहले MVRH start हुआ, तो उसके पास में जो ब्रांच है उसमें देखिए ये c107 का नॉर्मली ओपन एक INTERLOCK है। तो अब हमारा c107 का जो कॉइल है वो एनर्जाइज हो गया था, तो ये जो ओपन था वो क्लोज हो जाएगा, तो सप्लाई आगे देगा। एंड इसमें देखिए QTD105 का एक टाइम डिले रिले है QTD105। तो QTD105 हमारा जो रिले रहेगा वो कॉइल एनर्जाइज होने से क्या करेगा, हमारा फाइव सेकेंड डिले में स्टार्ट करेगा। तो फाइव सेकेंड डिले में स्टार्ट करने के लिए ये क्या करेगा, हमारा देखिए यहाँ पे उसके बगल में जो ब्रांच है यहाँ पे QTD105 का एक INTERLOCK दिया गया है जो नॉर्मली ओपन है। तो ये एनर्जाइज हुआ, बट फाइव सेकेंड के बाद ये क्लोज होगा क्योंकि टाइम डिले रिले है। तो क्लोज होगा, तो क्लोज होने से सप्लाई देगा। एंड इसमें भी देखिए एच बी एम टी का आइसोलेशन स्विच का INTERLOCK लगाया गया है, तो H B M T one position में है तो सप्लाई आगे देगा एंड c105 हमारा कॉइल को एनर्जाइज करके contactor को क्लोज कर देगा। तो c105 contactor close होने से हमारा MVMT1 चलना शुरू होगा।
तो c105 जो contactor है वो क्लोज हो जाने से देखिए उसके ऊपर में जो c105 का ओपन INTERLOCK था वो क्लोज हो जाएगा। तो हमारा सप्लाई अब QTD105 से भी आएगा एंड c105 से भी हमारा c105 जो कॉइल रहेगा उसको मिलेगा, दोनों तरफ भी मिलेगा। और एक सप्लाई इससे होते हुए देखिए एक डायोड लगा गया है VS8, उससे होते हुए QTD106 एक टाइम डिले है, वो भी 5 सेकेंड का डिले है। तो वो कॉइल को जाएगा, तो वो रिले जब एनर्जाइज होगा तो क्या करेगा, वो भी 5 सेकेंड के बाद उसका जो INTERLOCK c106 के ऊपर है वो भी 5 सेकेंड के बाद हमारा क्लोज होगा, क्योंकि ये नॉर्मली ओपन था तो सप्लाई ऐसे आ रहा था। तो QTD106 हमारा जब एनर्जाइज हुआ तो ये INTERLOCK 5 सेकेंड के बाद क्लोज हुआ। तो क्लोज होने से हमारा यहाँ पे देखिए HVMT2 का आइसोलेशन स्विच का INTERLOCK लगाया गया है, तो 1 स्थिति में ये कॉइल को जाएगा एंड ये contactor c106 close होगा। तो ये क्लोज होने से हमारा MVMT2 चलना शुरू होगा। तो ये कॉइल एनर्जाइज होने से हमारा क्या होगा, इसका जो INTERLOCK ओपन था c106 वो क्लोज होगा एंड हमारा दोनों तरफ से पावर सप्लाई जाके इस कॉइल को एनर्जाइज करके रखेगा। तो कैसे हमारा सीरीज में ये स्टार्ट हुआ ये देख लीजिए। पहले हमारा c107 को डायरेक्ट सप्लाई किया, उसके बाद यहाँ पे देखिए c107 का सप्लाई आया एंड QTD105 को मिला। उसके 5 सेकेंड के बाद हमारा c105 का जो INTERLOCK है, जो कॉइल है, वो कॉइल में गया एंड उस contactor को क्लोज किया। तो पहले c107 start हुआ, उसके 5 सेकेंड के बाद हमारा MVMT1 जो ब्लोअर है वो स्टार्ट हुआ। पहले MVRH, उसके 5 सेकेंड के बाद MVMT1। तो MVMT1 start हुआ, उसके 5 सेकेंड के बाद देखिए ये भी हमारा INTERLOCK यहाँ पे लगेगा, तो MVMT2। तो हमारा जो loco में BLBMT दबाने से पहले हमारा MVRH start होता है, उसके 5 सेकेंड के बाद MVMT1 चलना स्टार्ट होता है एंड उसके 5 सेकेंड के बाद हमारा MVMT2 चलना स्टार्ट होता है। और एक QTD105 जो है देखिए हमारा इस तरफ c108 का एक INTERLOCK है। तो ये c108 जब एनर्जाइज होगा, CTF traction में रहेगा तो c107 का contactor क्लोज होगा एंड कॉइल भी एनर्जाइज होगा। बट CTF breaking में है तब c108 का INTERLOCK क्लोज होगा, 7 हमारा डी एनर्जाइज हो जाएगा। तो इसीलिए 7 जब डी एनर्जाइज हो जा रहा है तो वो ओपन हो जाएगा।
बट c108 का एनर्जाइज होके ये क्लोज करेगा तो सप्लाई तब यहाँ से होते हुए हमारा QTD105 को मिलेगा। तो तब क्या होगा हमारा, जब हम लोग ए सी MVRF को चलाता है तब तो हमारा MVRH नहीं चलेगा, बट यहाँ से होते हुए 5 सेकेंड के बाद जो MVMT1 and MVMT2 उसको सप्लाई मिलेगा। तो हमारा ए सी MVRF से काम करने के टाइम हमारा MVMT1 and MVMT हमारा साथ में चलेगा, बट MVRH हमारा नहीं चलेगा। बट अब मान लीजिए हमारा जो loco पायलट है वो BLVMT हमारा दबाना भूल गया, तो BLVMT close नहीं करेगा तो हमारा क्या MVRH, MVMT1, MVMT2 नहीं चलेगा। तो इसके एडिशनली हमारा एक INTERLOCK एक सप्लाई देने के लिए एक ब्रांच देखिए इसके पास में बनाया गया है, जिससे हम लोग loco पायलट भूलने से भी हमारा जो ब्लोअर रहेगा वो ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। कैसे होगा, देखिए ऊपर में MPJ जो हमारा रिवर्सर रहता है उसका INTERLOCK लगाया गया है। ये INTERLOCK कब क्लोज होगा, जब MPJ को हम लोग फॉरवर्ड और रिवर्स में रखते हैं, एक कैब वन एक कैब टू, तो दोनों कैब में से जिस कैब से हम लोग ऑपरेट कर रहे हैं तो उस कैब का MPJ को हम लोग फॉरवर्ड और रिवर्स किसी भी एक पोजीशन में रखने से ये INTERLOCK को क्लोज कर देगा और सप्लाई आगे देगा। और उसके बाद देखिए हमारा जब एक नॉच ले लेंगे तब यहाँ पे GR का क्लोज ऑन 1 टू 32 जो नॉच का INTERLOCK है वो क्लोज रहेगा। जीरो में हमारा ब्लोअर स्टार्ट नहीं होगा, BLVMT हमारा दबाना भूल गया, बट जीरो में जब GR रहेगा वो स्टार्ट नहीं होगा। जब भी हम लोग वन नॉच ले लेंगे तब ये क्लोज करके हमारा सप्लाई Q100 को जाएगा एंड जैसे पहले जा रहा था वो जाके हमारा 5 सेकेंड के इंटरवल में हमारा MVRH को पहले, उसके 5 सेकेंड के बाद MVMT1 and उसके 5 सेकेंड के बाद MVMT2 को चालू कर देगा एंड ऐसे ही 32 तक चलेगा। और जैसे ही हमारा MVRH चालू हुआ तो पहले ही और उसका जो contactor रहेगा c107 वो क्लोज हो जाएगा, तो क्लोज होने से वो कॉइल को ये जो INTERLOCK था वो भी हमारा लग जाएगा। तो अब हमारा पावर सप्लाई MPJ का जो INTERLOCK है उससे होते हुए दोनों तरफ जाएगा। GR का क्लोज ऑन 1 टू 30 के जो सेल्फ INTERLOCK है उससे होते हुए दोनों तरफ जाएगा। GR का close on 1 to 30 notch का जो सेल्फ INTERLOCK लगाया गया है उसके माध्यम से भी जाएगा और c107 का जो contactor अब क्लोज हुआ उसके माध्यम से भी जाएगा। जब हम लोग RB लेते हैं तो RB के टाइम हमारा क्या होगा, ये c108 close होगा, तो तब c108 से भी हमारा जाएगा and MVMT1 and MVMT2 and MVRH को सप्लाई मिलेगा। तो BLVMT दबाना भूल जाने से भी हमारा loco में ब्लोअर ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। तो ये वीडियो में आप लोग का कोई भी डाउट होगा तो वीडियो का जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट करके पूछना। एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।